हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आइए जानें छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती परीक्षा 26 मार्च 2019 को इसका नोटिफिकेशन CG Vyapam के वेबसाइट पर आने वाला था, लेकिन अभी तक नहीं आया। आज 28 मार्च 2019 हो गया है। भर्ती लेट हो रही है। क्यों लेट हो रही है इसके बारे में जानते हैं। और कुछ जानकारी यह भी मिल रही थी कि इस भर्ती में कला समूह के अभ्यर्थियों के लिए किसी भी प्रकार के एक भी पद नहीं दिए गए हैं, तो उसके बारे में भी जानेंगे। उसके लिए आपने समाचार पत्रों या न्यूज़ पेपरों में पढ़ा होगा कि काफ़ी उम्मीदवारों ने इस पर आपत्ति जताई कि इतने पदों पर भर्ती होने के बाद भी कला समूह के अभ्यर्थियों के लिए एक भी पद CG Vyapam या सरकार ने जारी नहीं किए हैं। तो हो सकता है इस पर बात हुई है, अधिकारियों से बात हुई है, सरकार के अधिकारियों तक बात पहुंची, तो मुझे जानकारी यह मिली है कि उस पर भी कुछ पद अपडेट किए जा रहे हैं। इसलिए इन सभी चीज़ों पर कार्रवाई चल रही है। इसी कारण से इसका नोटिफिकेशन जो 26 मार्च 2019 को आने वाला था वह लेट हो रहा है। अब हम लिखित में जान लेते हैं क्या है पूरी जानकारी। यदि आपको जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। बहुत ज़्यादा पद हैं, चौदह हज़ार पाँच सौ अस्सी, और इस पद के लिए लाखों उम्मीदवार तैयारी में जुटे हैं। और आप कुछ दिन ही इंतज़ार करें, जल्दी से इसका नोटिफिकेशन व्यापम की वेबसाइट पर आएगा। आप अभी से तैयारी शुरू कर दें। देखते हैं, संस्था का नाम था लोक शिक्षण संचालनालय छत्तीसगढ़। पद के बारे में हम थोड़ा सा एक बार अपडेट ले लेते हैं। ये जो पद थे, व्याख्याता के इकतीस सौ सतहत्तर पद, शिक्षक के लिए थे छियालीस सौ छियानवे पद, शिक्षक अंग्रेजी माध्यम के लिए चार सौ छप्पन, व्यापम शिक्षक के लिए चार सौ पैंतालीस पद थे, सहायक शिक्षक के लिए चार हज़ार पद थे, और सहायक शिक्षक विज्ञान प्रयोगशाला के लिए बारह सौ पद थे, और सहायक शिक्षक अंग्रेजी के लिए तीन सौ छः पद थे। इस प्रकार से टोटल चौदह हज़ार पाँच सौ अस्सी पद के लिए यह नोटिफिकेशन छब्बीस मार्च दो हज़ार उन्नीस को जारी होना था, लेकिन नहीं हुआ है।
मैंने CG Vyapam की वेबसाइट पर जाके देखा, यह करेंट में ही मैंने इसको अपलोड किया है, लेकिन लास्ट जो अपडेट इसमें आया है pre polytechnic diploma engineering test जो इंटरेस्ट एग्ज़ाम है उसके बारे में यहाँ पर अपलोड किया गया है। और पटवारी प्रशिक्षण चयन परीक्षा की मॉडल आंसर की भी जारी हुई है। उसके बाद शिक्षक भर्ती के लिए इस पर कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है। अभी परसों के दिन इंजीनियरिंग कृषि अभियांत्रिक के बारे में इस पर अपलोड किया गया था और पिछले 26 मार्च के बाद पटवारी भर्ती परीक्षा का मॉडल आंसर की जारी हुआ है और प्री पॉलिटेक्निक के लिए जो इंटरेस्ट एग्ज़ाम थी उसके लिए ऑनलाइन आवेदन के बारे में प्रेस विज्ञप्ति जारी हुई है। इसी के मध्यस्थ शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन भी आना था, लेकिन इस पर नहीं आया। ये मैं आपको CG Vyapam की वेबसाइट का करेंट अपडेट दिखा रहा हूँ, जो मैंने उठाया है उसको मैंने क्लिप उठा लिया है इसकी। और मैं आपको सीजी शिक्षण संस्थान की जो वेबसाइट है W W W dot C G dot nic dot in education portal है जो, उसकी भी वेबसाइट पे गया था, उस पर भी देखा तो यहाँ पर भी शिक्षक भर्ती से संबंधित किसी प्रकार की कोई जानकारी मुझे नहीं मिली, इसलिए मैंने इसका भी क्लिप उठाया। ये भी करेंट का एक क्लिप है, आप भी चाहें तो इस पर जा सकते हैं, देख सकते हैं। गूगल पे जाएं या आप W W W dot C G dot nic dot in करेंगे तो आपको यह जानकारी मिल जाएगी। इस पर भी कोई जानकारी नहीं है, मैंने पूरी कोशिश की, लेकिन जो वेबसाइट है उसके ऊपर शिक्षक भर्ती परीक्षा का नोटिफिकेशन संबंधित किसी प्रकार का कोई अपडेट नहीं है। लेकिन अपडेट आ रहा है कहाँ से? न्यूज़ चैनलों से। तो देखते हैं उस पर क्या है। 28 मार्च 2019 को यह अपडेट आया है। शिक्षकों की भर्ती के लिए प्रवेश परीक्षा जुलाई में। राज्य में करीब 15,000 शिक्षकों की भर्ती होगी। इसके तहत हाई स्कूल एवं हायर सेकेंडरी के साथ प्राइमरी व मिडिल स्कूलों में भी भर्ती होगी। स्कूल शिक्षा विभाग के प्रस्ताव पर व्यापम से भर्ती परीक्षा आयोजित की जाएगी। व्यापम से इसकी तैयारी की जा रही है। अफसरों का कहना है कि भर्ती परीक्षा अलग अलग चरणों में आयोजित की जाएगी। इसके लिए आवेदन भी अलग अलग मंगाए जाएंगे। परीक्षा जुलाई से शुरू होगी। परीक्षा के लिए सिलेबस क्या होगा, पात्रता किसे मिलेगी, पूरी जानकारी नोटिफिकेशन आने पर ही पता चलेगा, लेकिन फिलहाल अभी नोटिफिकेशन नहीं आया है। शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए आवेदन पत्र जमा करने का सिलसिला 26 मार्च से शुरू होना था, लेकिन नहीं हुआ। सूत्रों के अनुसार यह जानकारी मिली है कि अभी जो परीक्षा कार्यक्रम तैयार नहीं हुआ है, इसलिए आवेदन जारी नहीं किए जा सके। तैयारी नहीं होने के कारण ही भर्ती परीक्षा की सूचना जारी नहीं की जा सकी है। अगर यह सूचना गुरुवार को जारी हो जाती तो उसके हफ्ते या दस दिन में आवेदन पत्र जारी किए जाते, लेकिन अभी तक इस प्रकार की कोई सूचना नहीं आई है। तो माना जा रहा है कि अब आगे अप्रैल मध्य तक यह नोटिफिकेशन आ सकता है CG Vyapam की वेबसाइट पर। कब तक? अप्रैल मध्य, मतलब 15 अप्रैल तक, 15 अप्रैल 2019 तक यह नोटिफिकेशन C G Vyapam dot choice dot government dot in पर आ सकता है। अभी हमें कम से कम और 10-15 दिन इंतज़ार करना होगा, या 15 अप्रैल के पहले भी आ सकता है। तो ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं, एक सप्ताह का और इंतज़ार करके देख लें, क्योंकि अभी इस पर चुनाव आयोग का किसी प्रकार का कोई वो नहीं होगा, क्योंकि सीएम भूपेश बघेल ने यह जो नोटिफिकेशन था पहले ही अखबारों के माध्यम से बता दिया था, जब चुनाव की घोषणा नहीं हुई थी और चुनाव आचार संहिता पर भी कार्रवाई मुख्य चुनाव आयुक्त ने नहीं की थी। मैंने इसके लिए वीडियो भी अपलोड किया था। यह उस समय सीएम भूपेश बघेल ने इसके बारे में बताया था कि हम पूरे प्रदेश में लंबे अरसों से नहीं हो रही शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए कम से कम चौदह हज़ार पाँच सौ अस्सी पद पर भर्ती निकालने जा रहे हैं। उसके लिए जो अपडेट आया था वह चुनाव आचार संहिता से पहले आया था, तो इसका मतलब होता है कि चुनाव आचार संहिता का इस पर कोई असर नहीं पड़ेगा। अभी फ़िलहाल जो जानकारी थी कि इस भर्ती में कला समूह के पदों पर एक भी अपडेट नहीं हुआ, पद नहीं निकाले हैं, उसके लिए इस पर कार्रवाई चल रही है, इसलिए परीक्षा या नोटिफिकेशन थोड़ा लेट हो रहा है और अप्रैल मध्य तक या उसके पहले ही नोटिफिकेशन आने की पूरी संभावना है। सरकारी इंग्लिश मीडियम स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए अलग-अलग परीक्षा होगी। पिछले साल राज्य में करीब 200 सरकारी स्कूलों में पहली व छठवीं में इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई शुरू हुई है। इन स्कूलों के लिए ही करीब 306 शिक्षकों के लिए भर्ती की परीक्षा होगी। 306 जो पद इसमें निकले हैं वो इंग्लिश अंग्रेजी के लिए है, ये नोटिफिकेशन में दिया है जो पद पूरे प्रसारित किए गए हैं। मतलब बहुत अच्छी बात है कि छत्तीसगढ़ राज्य में सरकारी स्कूलों में इंग्लिश मीडियम से पढ़ाई हो रही है, बाकी अन्य राज्य में ऐसा नहीं है। बहुत कम राज्य ऐसे हैं जहाँ पे गवर्नमेंट स्कूलों में जो प्राइमरी लेवल के हैं उसमें इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई हो रही है। तो उसके लिए छः सौ ए सॉरी तीन सौ छः पद इन्होंने निकालने की बात कही है, लेकिन इसके तहत कला समूह में एक सौ तिरपन और विज्ञान समूह में एक सौ तिरपन शिक्षकों की नियुक्ति होगी। मतलब विज्ञान समूह के लिए एक सौ तिरपन और कला समूह के लिए भी उन्होंने पद अपडेट करने को कहा है। वही जो मैं न्यूज के माध्यम से बता रहा हूँ, इसमें यह खबर आ रही है कि अभी तक कला समूह के लिए एक भी पद नहीं थे, लेकिन लगभग डेढ़ सौ पद इस भर्ती में कला समूह के अभ्यर्थियों के लिए आ सकते हैं। तो अच्छी बात है, इन्हीं पर थोड़ी सी कार्रवाई चल रही है, अफसरों ने यही कहा है। तो अब हम थोड़े दिन और कुछ इंतज़ार कर लें। इस प्रकार से देर आए दुरुस्त आए, कला समूह के लिए भी कुछ पद होंगे और जो भी अब नोटिफिकेशन आएगा वह सबके लिए बेस्ट होगा। तो आप तब तक की तैयारी शुरू कर दें और जैसे ही इसके लिए नोटिफिकेशन आएगा तो मैं उस पर भी आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दूंगा। तो इस प्रकार से पूरी जानकारी थी। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए YouTube channel more creative red button दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको शीघ्रता से मिले। तो मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।